स्टूडेंट, हमारा दसम पाठ है जटायु सौर्यम। जटायु की वीरता का हम पढ़ रहे थे बेटा, जिसमें हमने क्या पढ़े थे कि इसमें केंद्रीय भाव में क्या पढ़े थे कि प्रस्तुत यह पाठ बाल महर्षि वाल्मीकि द्वारा अरण्यकांड रामायण के लिखित अरण्यकांड से लिया गया है, जिसमें कि रावण, जटायु और रावण के युद्ध का वर्णन है। पक्षीराज जटायु अरण्य पंचवटी के वन में विलाप करती हुई सीता के करुण रोते हुए रुद्र क्रंदन शब्द को सुनकर के वह रावण का निंदनीय कार्य को समझाने के लिए जाते हैं कि तुम ये गलत कार्य कर रहे हो, और समझाते हुए सीता को बचाने का प्रयास करते हैं और वह चोट से प्रहार भी करते हैं, रावण को घायल भी कर देते हैं। इस प्रकार अनेक आक्रमणों रावण टूटे हुए धनुष वाले मरे हुए घोड़े के समान बिना रथ वाला हो जाते हैं। पक्षी राज पुनः पुनः बार बार अधिक प्रहारों से घावों वाला महाबली रावण बार बार वो बचाने का प्रयास करते जित कितना वीरता से, जिसके कारण वे रावण क्या हो जाता है, मूर्छित हो जाता है। इसी चैप्टर में है कि उन्होंने उसमें अपना कितना बड़ा योगदान दिया था, जिसमें हमने श्लोक के माध्यम से पढ़े थे। पहले श्लोक में हमने क्या पढ़ा हुआ था बेटा? पहले श्लोक में हमने पढ़ा था कि वह अत्यंत दुख करुणामयी करुणामयी वाली विलाप करती हुई, पहले में हमने क्या पढ़ा था, सात अदा करुणा वाचो विलंबती सुख सुदुखिता वनस्पति ग्रथ दर्शता लोचना। हमने क्या पढ़े थे कि जब सीता को सीता को रावण उठा करके ले जाता तब अत्यंत दुखी करुणामयी वाणी से विलाप करती हुई बड़ी बड़ी आंखों वाली उस सीता ने वृक्ष पर बैठे हुए गिद्ध जटायु को देखा था। सेकंड वाले में हमें क्या पढ़ा था कि वह विलाप करती हुई कहती हैं कि हे आदरणीय जटायु, इस पाप कर्म करने वाले राक्षस रावण के द्वारा अनाथ के समान अपहरण की हुई जाती हुई दुखी को देखो। तीसरे में क्या पढ़ा था, इसके बाद तम शब्द सुप्तस्तु जटायु रथ श्रुवे। इसके बाद हमने क्या पढ़ा था तीसरे में कि इसके बाद सोए हुए जटायु ने शब्द को सुना और रावण को देखकर शीघ्र ही सीता की ओर देखा। अब इसके पश्चात हम पढ़ेंगे ततः पर्वत शुंगाभष्टि चणटुंड खगोत्तम वनस वनस्पत वनस्पति गतः श्रीमान जहार शुभा गिरम। यानी क्या है, इसके पश्चात वृक्ष पर स्थित पर्वत राज के पर्वत के शिखर के समान शोभा वाले तीक्ष्ण पैनी चोच वाले शोभा से युक्त पक्षियों में श्रेष्ठ जटायु ने सुंदरवाणी में कहा। यानी उनकी जब विलाप को, सीता जी की विलाप को सुना तो उन्होंने वाणी में कहा, क्या कहा देखो, निर्वर्तय निर्वर्तय मतिम नीचा पर्दा भी शर्मनाथ ता तत्स्य माचरे धीरो यत परो अस्य विहंग्रहतेत। यानी उन्होंने क्या बोला कि हे रावण, नीच बुद्धि विचार वाले पराई स्त्री के स्पर्श से रोको, इस पराई स्त्री स्पर्श से रुको, क्योंकि बुद्धिमान कभी भी, बुद्धिमान मनुष्य कभी भी यह ऐसा गलत कार्य आचरण नहीं करते हैं, ऐसा गलत कार्य नहीं करते हैं जिससे उसको दूसरे लोग लोग निंदा करें। क्या करते जटायु रावण को समझाने का प्रयास करते हैं। उसके बाद देखो हम सिक्स नंबर वाले में, वृद्धो त्वं युवा धन्वी सरथय कवची सरी न चाप्यादाय कुशली वैदेही में गमिष्यसि। हे रावण, मैं जटायु बूढ़ा हूँ और तुम धनुधर हो, रथ के साथ हो, कवच धारण किए हुए हो, बाण को लिए हुए हो और जवान भी हो, फिर भी मेरे रहते तुम सीता को साकुशल नहीं ले जा सकते। अब देखो उसके बाद सातवां नंबर में देखिए, तस्य तीक्ष्णन काव्यम तु चरणभ्याम महाबलय चकार बहुधा गात्रे वड़ा पंतगत सम। यानी महा महान महाबली बलशाली पक्षियों में श्रेष्ठ जटायु ने क्या किया, तीक्ष्ण पहने वाले नाखूनों से नाखूनों से पंजों से रावण के शरीर पर घाव किया, उन पर प्रहार किया। आठवें वाले में देखो, ततो अस्य ससरम चापम मुक्ता मणि विभूषितम चरणभ्य महातेजा भवंच्यस्य महाधनु। यानी इसके बाद महान तेजस्वी बड़ी चोंच वाले जटायु ने अपने पंजों से रावण के मोतियों और मणियों से सुसज्जित बाणों से युक्त धनुष को तोड़ डाला। सीता जी को बचाने का प्रयास किया, उसके ताकत और उसके वीरता का वर्णन किया जा रहा है यहाँ पर। नौवा स भग्न धनवा वीरतो हताश्वो हत सारथी तलेना विच घनाशु जटायु क्रोध मूर्छित। यानी जब उनने प्रहार किया, जब उन्होंने प्रहार किया तो क्या हुआ, रावण के, के उस, उसमें क्या हुआ था, उस टूटे हुए धनुष वाले रथ से विहीन मारे गए घोड़े, मारे गए सारथी वाले व्याकुल रावण शीघ्र ही तलवार से, शीघ्र ही शीघ्र ही तलवार से मूठ से जटायु को मार डाला। उन्होंने क्या किया, क्रोध में आकर जटायु को बाद में मार दिया। दसवें में क्या, जटायुस्य मति क्रम टुंडे नास्य खगाधिपय वाम बहुदशय तदा वहाय वे पाहर दरिंदम। यानी क्या पढ़ा हमने? शत्रु को नष्ट करने वाले पक्षियों के राजा जटायु ने तब अपनी चोंच से उस आक्रमण करके उसकी बाईं और दसी भुजाओं को उखाड़ दिया। यानी उसकी वीरता का वर्णन बताया जा रहा है कि जब सीता जी को ले जाने का प्रयास कर रहे थे तो पहले में क्या पढ़ा हमने? पहले श्लोक में यह पढ़ा कि विलाप करती हुई, विलाप करती हुई सीता को देखी, फिर उनसे उनसे विनती करी कि हे जटायु मेरी रक्षा करो, इस निष्कर्म ये गलत कार्य करने वाले रावण से मेरी रक्षा करो। तब जटायु ने क्या किया था? तीसरे नंबर वाले हमने श्लोक में क्या पढ़े थे कि इसके बाद सोए जटायु को शब्द सुनाई पड़ता है। चौथे वाले में हमने क्या पढ़ा था? चौथे वाले में पढ़ा था कि वो वृक्ष में स्थित पर्वत के समान शोभा तीक्ष्ण पहनी वाली शोभा से युक्त पक्षियों में श्रेष्ठ सुंदरवाणी में कहा। पांचवें में, में क्या कहा उन्होंने? यह कहा कि हे रावण, नीच बुद्धि विचार को छोड़ दो। जो वीर पुरुष रहते हैं ऐसा कार्य नहीं करते हैं, ऐसा आचरण नहीं करते। पराई स्त्री को स्पर्श से रोको, स्पर्श से रुको। उसकी पराई स्त्री को कभी भी छूना नहीं चाहिए जिससे उससे दूसरे लोग निंदा करें। और उसके बाद छठवें में हमने क्या देखा? छठवें में हमने यह देखा कि रावण बूढ़ा जटायु, बूढ़ जटायु ने क्या बोला रावण से कि मैं बूढ़ा जरूर हूँ, परंतु तुम मेरे रहते सीता को साकुशल नहीं ले जा सकते। तुम जवान हो तो क्या हो सकता, पर यहाँ से सको साकुशल नहीं जा सकते। आठवें वाले में हमने क्या पढ़ा? सात सॉरी छठ सातवें वाले हमने क्या पढ़ा? महान बलशाली पक्षियों में श्रेष्ठ जटायु ने तीक्ष्ण पहने वाले नाखूनों से रावण पर प्रहार किया, उसको उस पर घाव किया। आठवें वाले में हमने क्या पढ़ा कि उसके बाद महातेजस्वी बड़ी चोंच वाले जटायु ने अपने पंजे से रावण को क्या किया? रावण को मारा और मणियों से सभी दुख धनुष को तोड़ दिया। और नौवे वाले में हमने क्या देखा? नौवे वाले में नौवे वाले में हमने क्या देखा? उस टूटे हुए टूटे हुए धनुष वाले, उस टूटे हुए धनुष वाले धनुष वाले रथ से विहीन मारे गए घोड़े वाले, मारे गए सारथी वाले क्रोध से व्याकुल रावण ने शीघ्र ही तलवार की मूठ से जटायु को मार डाला। लास्ट में हमने क्या देखा? शत्रुओं को नष्ट करने वाले पक्षियों के राजा जटायु ने अपनी चोंच ने उस पर आक्रमण करके उसकी बाईं भुजाओं को उखाड़ दिया। हमने जैसे पढ़ा इसमें वीरता का वर्णन पढ़े, जिसमें हमने नेक्स्ट वीडियो में पढ़ा, पहले वीडियो में हमने देखा था। इसके बाद हम थर्ड में, थर्ड वाले पार्ट वीडियो में हम क्वेश्चन आंसर शब्दार्थ को करेंगे। ठीक है बेटा, ओके। आपको आपको उम्मीद है कि जो एक एक श्लोक पढ़ के मैं हिंदी का अर्थ बताई हूँ वो आपको समझ में आ गया होगा। ओके बेटा, good day and good bye.